नूर्पूर स्कूल बस हादसे के साथ आज शिमला जहांजडी बस हादसे पर कोट में सुनवाई हुई मुख्या नयदीश वर जस्टिस अनूप चितकारा की खंड़ पीट में मामले की सुनवाई हुई जो की कल तक यानि की 3 जुलाई तक टाल दी गई मामले की सुनवाई अब कल होगी कोट ने निर्देश दिया कि हादसों पर कमेटी का गठन किया जाए कौन-कौन से लोग इस कमेटी में होंगे इस पर भी नेने लिया जाएगा ये कमेटी हादसों पर एक रिपोर्ट तयार करेगी और भविश्य में हादसों पर नकेल कसने के लिए सुरक्षा इंतजामों पर काम होगा जो एक बहुत ही दुरबाग्यपून जो हादसा हुआ है हमारे शिमला में जो खलीनी के पास जंजीरी खशेतर है वहाँ पे एक जो स्कूल बस नीचे खाई में गिर गई और जिसमें जो हमारे जो बच्चे दे चेल्सी स्कूल के वह बहुत ही गंबी रूप से गायल हुए और कुछ बच्चों की उसमें जान भी गई है उसी को लेकर हमने पिछले दिन यहां पर ओनरबल सीजे के सामने के सामने केस को मेंशन किया था कि इस केस की सुनवाई की जाए क्योंकि जो पिछले कुछ महीनों पहले नूरपूर में भी एक ऐसी दुरगटना हुई थी उसके बाद सिर्मौर में एक ऐसी दुरगटना सामने आई थी और यह तीसरा ऐसा हाथसा है जिसमें स्कूली बच्चों ने अपनी जान गवाई है इसी को लेकर आज जो नूरपूर हाथसा है उस केस की सुनवाई की गई जिसमें जो उसमें अमाइकस रहे हैं जो फॉर्मर एडवोकेट जनरल रहे हैं श्रवन डोगरा जी उन्होंने उसमें बहस की उसमें हम लोगों ने कहा है कि जो ओनरबल कोट है वो कुछ ऐसी डाइर सामने आया है वो भी एक तो जो रोड साइड पार्किंग है जो इलिगल पार्किंग पूरे शिमला में आप देख सकते हैं और जो वो सड़के वो एक एंबुलिंस रोड थी वो पहले ही उसकी चुडाई कम है जिसमें से सिर्फ जो छोटी बसे वो बहुत दीरे-दीरे से न निर्मान तो हुआ है पर उन सड़कों की देखर एक नहीं की जा रही है और जिस तरह से पहले मोटर विक्रिल एक के तहत यहां पे था कि आपको एक पार्किंग सर्टिफिकेट देना पड़ेगा तब ही आपकी गाड़ी का रिजिस्ट्रेशन होगा हमने कोट में भी यह ब पार्किंग सर्टिफिकेट यह जो लोग है वह पनी पार्किंग के पैसे पचाने के लिए सड़कों के किनारे इल्लिगल पार्किंग करते है इस पे प्रशासन का क्या स्टैंड है हम इसी को लेकर आज नियालने में आये थे और अब हम एक कमेटी का गठन किया जाएगा जो इन चीजों पर ध्यान देगी इसी को लेकर कल इस बैस इस पर सुनवाई कल फिर से रखी गई है और हम लोगों को कहा गया है कि हम अपने सिजेशन्स दें कि इस कमेटी में हम किन-किन लोगों को इंकॉर्परेट कर सकते हैं शिमला से सोनी की रिपोर्ट